हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? दोस्तों, बजरी तोतों की मटकियों में हमें क्या चीज़ डालनी चाहिए, काफ़ी भाई कंफ्यूज रहते हैं। कुछ भाई ये सोचते हैं कि हमें रुई डालनी चाहिए budgies parrot की मटकियों में अंडे देने से पहले, कुछ घास फूस रखने के बारे में सोचते हैं, कुछ भाई सोचते हैं कि हम मिट्टी डालें अपनी मटकियों में जिससे जल्दी से अंडे आ जाएं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि bajri tote का Nest Material Kya Hota Hai, क्या होना चाहिए, मटकी में क्या डालना चाहिए जिससे जल्दी से जल्दी अंडे आ जाएं। और आगे लास्ट में मैं ये भी बताऊंगा कि मैं अपने budgies parrot की जो मटकियां हैं उसके अंदर क्या चीज़ डालता हूं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और जो भाई हमारे चैनल से नए जुड़े हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को कर लें सब्सक्राइब। तो फ्रेंड्स, budgies parrot से जब ब्रीड लेनी होती है तो उनकी जब मटकियां लगाई जाती हैं तो कुछ भाई कंफ्यूज रहते हैं कि हमें उनकी मटकियों के अंदर क्या चीज़ रखनी चाहिए। तो कुछ भाई सोचते हैं कि हम लोग जो है घास फूस रख देते हैं उससे अंडे आ जाएंगे। कुछ भाई सोचते हैं कि हम लोग जो है रुई रख देते हैं, या कुछ भाई मिट्टी वगैरह के छोटे-छोटे कंकड़ रखने के सोचते हैं। तो देख सकते हैं आप ये मटकियों में आपको जो ये नज़र आ रहा है, तो आप ये लोग सोच-सोच के कंफ्यूज होते हैं कि भाई ने इस मटकियों के अंदर क्या डाल रखा है। तो ये वीडियो में मैं आगे बताने वाला हूँ। उससे पहले आप लोग कमेंट करके बताएं कि आप अपने बजरी तोतों की मटकियों में क्या चीज़ रखते हैं। तो आप लोग जो कमेंट करते हैं उसका मैं रिप्लाई करता हूं, तो उससे काफ़ी भाइयों को कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप अपनी मटकियों के अंदर क्या चीज़ रखते हैं या रखने वाले हैं। तो दोस्तों, लव बर्ड और फिंचेस की जो मटकियां या ब्रीडिंग बॉक्स होते हैं उसमें जो Nest Material रखा जाता है उसमें घास फूस वगैरह रखे जाते हैं, जिससे जो है लव बर्ड फिंचेस ब्रीड कर सकें, अंडे दे सकें। लेकिन budgies parrot जो होते हैं दोस्तों, बजरी तोतों के जो Nest Material होता है वो कुछ भी नहीं होता है। आप जो मटकियों में मेरे देख रहे हैं या आपने वीडियोस में देखा होगा कि मटकियों में ये जो छोटे-छोटे से कंकड़ पड़े हुए हैं, ये क्या चीज़ होते हैं, भाई ने क्या डाल रखे हैं। तो दोस्तों ये कुछ नहीं होता है। bajri tote जब ब्रीड करते हैं, मटकियों में जब रहते हैं, उनके बच्चे निकलते हैं, तो वो जो हैं बीट करना स्टार्ट करते हैं, यानी अपनी पॉटी करते रहते हैं उसके अंदर, और वो सूख सूख कर छोटे-छोटे से कंकड़ बन जाती हैं, जो लगता है देखने पर दूसरे भाइयों को कि हम लोगों ने मटकी के अंदर कुछ डाल रखा है जिसकी वजह से इसमें ब्रीड हुई है। तो ऐसा कुछ नहीं है। बजरी तोतों को दोस्तों किसी भी Nest Material की ज़रूरत नहीं होती है। आप केवल उनका ब्रीडिंग बॉक्स और ख़ाली मटकी लगा दें और bajri tote खाली मटकी के अंदर ही ब्रीड करते हैं, अंडे देते हैं। ना तो उनके अंडे ख़राब होते हैं, ना ही अंडे टूटते हैं। तो आप ये सोचकर कंफ्यूज ना हुआ करें कि मटकियों के अंदर अगर हम रुई रखेंगे या घास के तिनके रखेंगे या कुछ मिट्टी वगैरह रखेंगे या कुछ सैंड वगैरह जैसे रेत वगैरह रखेंगे तो उससे ही अंडे आएंगे या अंडे टूटेंगे नहीं और अंडे फर्टाइल होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। budgies parrot को किसी भी तरह की नेस्ट मटेरियल की ज़रूरत नहीं होती है। हाँ, लव बर्ड अगर फिंचेस आपने रख रखे हैं तो उनको नेस्ट मटेरियल की ज़रूरत होती है। उनके अगर आप मटकी या ब्रीडिंग बॉक्स में जब तक घास वगैरह सेट करके नहीं लगाएंगे तो वो ब्रीड नहीं करते हैं। लेकिन बजरी तोतों को किसी भी तरह की कोई भी नेस्ट मटेरियल की ज़रूरत नहीं होती है, वो केवल सूखी मटकी में ही अंडे दे देते हैं। तो भाई काफ़ी भाइयों को कन्फ्यूज़न रहता है और वो कंफ्यूज रहते हैं, यार हमारे अंडे नहीं आ रहे तो क्या हम मटकियों में रुई रख दें, घास रख दें या कुछ और चीज़ रख दें जिससे अंडे आ जाएं। तो भाई ऐसा नहीं है कि ये चीज़ें रखने से अंडे आएंगे। जब बर्ड्स आपको प्राइवेसी मिलेगी, ब्रीड पर आएंगे, अच्छी डाइट मिलेगी, उनको डिस्टर्बेंस नहीं होगा, तब वो अंडे दे देंगे। मटकी में किसी भी चीज़ रखने की ज़रूरत नहीं होती है बजरी तोतों को। तो वीडियो वगैरह देखते हैं हम लोग या नए बिगिनर्स होते हैं भाई, वो देखते हैं वीडियो, उसमें उनको मटकियों में कुछ नज़र आता है तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि इन्होंने कुछ शायद मटकियों के अंदर डाल रखा है। या किसी भी भाई की वीडियो देखते हैं आप तो कंफ्यूज रह जाते हैं, उसमें कुछ नहीं होता दोस्तों, वो बर्ड्स की पॉटी होती है। तो ठीक है दोस्तों, इजाज़त दीजिए, मुलाकात होगी अगली वीडियो में। Okay, good bye.